श्री अश्टावक्र गीता भाक्तीन अश्टावक्र जी जनक जी से कहते हैं जिस बोध का उदय होने पर जागने पर स्वप्न के समान भ्रह्म की निवृत्ति हो जाती है उस एक सुख स्वरूप शांत प्रकाश को नमश्कार है जगत के सभी पधार्थों को प्राप्त करके कोई बहुत से भोग प्राप्त कर सकता है पर उन सब का आंत्रिक त्याग किये बिना कोई सुखी नहीं हो सकता जिस का मन यह कर्तव्य है और यह अकर्तव्य है आदि दुखों की त्रीवर ज्वाला से जुलस रहा है उसे भला कर्म त्याग रूपी शान्ती की अम्रिधारा का सेवन किये बिना सुख की प्राप्ती कैसे हो सकती है यह संसार एक भावना मात्र है पर मार्थता कुछ भी नहीं है भाव और अभाव के रूप में सुभाव तहा स्थित्पधार्टों का कभी अभाव नहीं हो सकता आत्मा ना तो दूर है ना पास वह तो प्राप्थ ही है तुम स्व्यम हो उसमें ना विकल्प है ना प्रयत्न ना विकार और ना मलही अज्यान मात्र की निप्रित्ती और स्वरूप का ज्यान होते ही दृष्टी का आवरण भंग हो जाता है और तत्प को जानने वाला शोक से रहिद होकर शुभाय मान हो जाता है सब कुछ कल्पना मात्र है और आत्मा नित्य मुक्त है दीर पुरुष इस तथ्य को जानकर फिर बालक के समान क्या अभ्यास करे आत्मा ही ब्रह्म है और भाव, अभाव, कल्पित है ऐसा निश्चित हो जाने पर निश्काम क्यानी फिर क्या जाने, क्या कहे और क्या ना कहे सब आत्मा ही है ऐसा निश्चित करके जो चुप हो गया है उस पूरुष के लिए यह मैं हूँ यह मैं नहीं हूँ आदे कल्पनाई भी शान्थ हो जाती है अपने स्वरूप में स्थित होकर शान्थ हुए तत्व ज्यानी के लिए ना विक्षेप है और ना एकाग्रता ना ज्यान है और ना अज्यान ना सुख है और ना दुख जो योगी स्वभाव से ही विकल्प रहित है उसके लिए अपने राज्ये में या भीक्षा में लाभानी में भीड में या सुने जंगल में कोई अंतर नहीं है यह कर लिया और यह कार्यशेश है इन द्वंदों से जो मुक्त है उसके लिए धर्म कहां कर्म कहां अर्थ कहां और विवेक कहां जीवन मुक्त योगी का ना तो कुछ कर्दव्य है और ना ही उसके हिर्दे में कोई अनुराग है जैसे भी जीवन बीच जाए वैसे ही उसकी स्थिती है जो महात्मा सभी विकल्पों की संकल्पों की सीमा पर विश्राम कर रहा है उसके लिए मौ कहां संसार कहां ध्यान कहां और मुक्ती भी कहां जिसने इस संसार को वास्तव में देखा हो वै कहें कि यह नहीं है जो कामना रहित है वै तो इसको देखते हुए भी नहीं देखता जिसने अपने से भिन पर भ्रम को देखा हो वै चिंतन किया करे कि वै भ्रम मैं हूँ पर जिसे कुछ दूसरा दिखाई नहीं देता वै निश्चिन्त क्या विचार करे जिसने अपने स्वरूप में कभी कोई विक्षेप देखा हो वै उसको रोके तत्व को जानने वाले का विक्षेप कभी होता ही नहीं है किसी साध्य के बिना वै क्या करे तत्वग्य तो संसारिक लोगों से उल्टा ही होता है वै सामाने लोगों जैसा वैवार करता हुआ भी अपने स्वरूप में ना समाधी देखता है ना विक्षेप और ना लै ही तत्वग्य भाव और अभाव से रहित त्रिप्त और कामना रहित होता है लोकिक द्रिष्टी से कुछ उल्टा सीधा करते हुए भी वै कुछ भी नहीं करता तत्वग्य का प्रबर्ति या निवृत्ति का दुराग्रे नहीं होता जब जो सामने आ जाता है तब उसे करके वह आनन्द से रहता है ज्यानी कामना आश्रे और परतंत्रता आदी के बंधनों से सर्वथा मुक्त होता है प्रारप्त रूपी वायू के वेग से उसका शरीर उसी प्रकार गतिशील रहता है जैसे वायू के वेग से सूखा पत्ता जो संसार से मुक्त है वह ना कभी हर्ष करता है और ना विशाद उसका मन सदा शीतल रहता है और वह शरीर रहते हुए भी विदे के समान सूशोबित होता है जिसका अंतर मन शीतल और स्वच है जो आत्मा में ही रमन करता है उस धीर पूरिश की ना तो किसी त्याग की इच्छा होती है ना कुछ पाने की आशा जिस धीर पूरिश का चित्त स्वभाव से ही निर्विशे है वह साधारन मनुष्य के समान प्रारप्त वश बहुत से कार्य करता है पर उसका उसे ना तो मान होता है और ना अपमान ही यह कर्म शरी ने किया है मैंने नहीं मैं तो शुद्ध स्वरूप हूँ इस प्रकार जिसने निश्चे कर लिया है वह कर्म करता हुआ भी नहीं करता सुखी और श्रीमान जीवनमुक्त विशई के समान कार्य करता है परन्तु विशई नाई होता वह तो संसारिक कार्य करता हुआ भी शोभा को प्राप्त होता है जो धीर पुरुष अने को विचारों से ठक कर अपने स्वरूप में विश्राम पा चुका है वह ना कल्पना करता है ना जानता है ना सुनता है और ना ही देखता ही है ऐसा ज्यानी समाधी में आग्रे ना होने के कारण मुमुक्षू नहीं और विक्षेप ना होने के कारण विशई नहीं है मेरे अतरिक्त जो कुछ भी दिख रहा है वह सब कल्पित ही है ऐसा निश्चे करके सब को देखता हुआ वह ब्रह्म ही है जिसके अंते करण में अहंकार विद्यमान है वह देखने में कर्म ना करे तो भी करता है पर जो धीर पुरुष निरंकारी है वह सब कुछ करते हुए भी कुछ नहीं करता मुक्त पुरुष के चित में ना उद्वेख है ना संतोष और ना कर्तत्व का अभिमान ही है उसके चित में ना आशा है ना संदिही ऐसा चित ही सूशोभित होता है जीवन मुक्त का चित ध्यान से विरत होने के लिए और व्यवहार करने की चेश्टा नहीं करता निमित के शुन्य होने पर वह ध्यान से विरत भी होता है और व्यवहार भी करता है अभिवेकी पुरुष या थार्ट तत्व का वर्णन सुनकर और अधिक मुहों को प्राप्त होता है या संकुचित हो जाता है कभी-कभी तो कुछ पुद्धिमान भी उसी अभिवेकी के समान वेवहार करने लगते हैं मुड़ पुरुष बार-बार चित्त की एकागरता और निरोद का अभ्यास करते हैं धीर पुरुष सुशुप्त के समान अपने स्वरूप में स्थित रहते हुए भी कुछ भी कर्तव्य रूप से नहीं करते मुड़ पुरुष प्रयत्न से या प्रयत्न के त्याग से शांती प्राप्त नहीं करता पर प्रज्यवान पुरुष तत्व के निश्चय मात्र से शांती प्राप्त कर लेता है आत्मा के संबंद में जो लोग अभ्यास में लग रहे हैं वे अपने शुद्ध बुद्ध, प्रियप्पून, निश्प्रपंच और निरामय भ्रम स्वरूप को नहीं जानते अज्यानी मनुष्य कर्म रूपी अभ्यास से मुक्ती नहीं पा सकता और ज्यानी कर्म रहित होने पर भी केवल ज्यान से मुक्ती प्राप्त कर लेता है अज्यानी को ब्रह्म का साक्षातकार नहीं हो सकता क्योंकि वे ब्रह्म होना चाहता है ज्यानी पुरुष इच्छा ना करने पर भी पर्वर्भम बोध स्वरूप में रहता है अज्यानी निराधार आग्रहों में पढ़ कर संसार का पोशन करते रहते हैं ज्यानियोंने सभी अनर्थों की जड़ इस संसार की सत्ता का ही पूर्ण नाश कर दिया है अज्यानी शांती प्राप कर सकता नहीं क्योंकि वे शांथ होने की इच्छा से घ्रस्त है ज्यानी पुरुष तत्व का द्रिन निश्चे करके सदैफ शांत चित ही रहता है अज्यानी को आत्म साक्षत कार कैसे हो सकता है जब वह दृष्य पधार्टों के आच्रे को स्विकार करता है ज्यानी पुरुष्ट तो वे हैं जो दृष्य पधार्टों को ना देखते हुए अपने अविनाशी स्वरूप को ही देखते हैं जो आग्रह करता है उस मूर्ख का चित्त निरुद्ध कहां है आत्पा में रमन करने वाले धीर पुरुष का चित्त तो सदैव स्वभाविक रूप से निरुद्ध ही रहता है कोई पधार्त की सत्ता की भावना करता है और कोई पधार्तों की असत्ता की ज्यानी तो भाव अभाव दोनों की भावना को छोड़ कर निश्चिन्त रहता है बुद्धि हीन पुरुष अज्ञान वश अपने शुद अध्वितिय स्वरूप का ज्ञान प्राप्त तो करते नहीं पर केवल भावना करते हैं उन्हें जीवन प्रियंत शान्ती नहीं मिलती मुमुक्षु पुरुष की बुद्धी कुछ आश्रे ग्रहन किये बिना नहीं रहती मुक्त पुरुष की बुद्धी तो सब प्रकार से निश्काम और निराश्रे ही रहती है अज्यानी पुरुष विशे रूपी मतपाले हाथियों को देख कर भैभीत हो जाते हैं और चरण के लिए तुरंत निरोद और एकागरता की सिद्धी के लिए जटपट चित्त की गुफा में गुश जाते हैं कामना रहित ज्यानी सिंग है उसे देखते ही विशे रूपी मतपाले हाथि चुप चाप भाग जाते हैं उनकी एक नहीं चलती उल्टे वे तरह तरह से कुशामत करके सेवा करते हैं शंका रहित ज्यानी पुरुष मुक्ति के साधनों का अभ्यास नहीं करता वह तो देखते सुनते छूते सूंते भोगते हुए भी आनन्द में मग्न रहता है शुद्ध बुद्धि पुरुष वस्तु तत्व के केवल सुन्ने मात्र से हकुलता रहित हो जाता है फिर अचार अनाचार या उदासी नता पर उसकी दृष्टी नहीं जाती सुभाव में स्थित ज्यानी शुब हो या अशुब जो जब करने के लिए सामने आ जाता है तब वैं उसे बालक की चेश्टा की समान सरलता से कर्ग डालता है स्वतंत्रता से ही सुख की प्राप्ती होती है स्वतंत्रता से ही परम तत्व की उपलब्दी होती है स्वतंत्रता से ही परम पर्द मिलता है जब साधक अपने आपको अकरता और अभोकता निश्चय कर लेता है तब उसके चित्त की सभी वित्तियां शीन हो जाती है देर पुरुष की स्वभाविक स्थिती विक्षोब युक्त होने पर भी श्रेष्ट है पर जिसके चित्त में अनेक इच्छाएं भरी हैं उस अग्यानी पुरुष पर बनाव्टी शांती शोभा नहीं पाती दीर पुरुष बड़े भोगों में अनन्द करते हैं और परवतों की गहन गुफाओं में भी निवास करते हैं पर वे कलपना बंधन और बुद्धी की वृत्धियों से सदैव मुक्त होते हैं दीर पुरुष शास्त्रग्य भ्रामन देवता तीर्थ इस्त्री राजा और प्रिये को देख कर उनका स्वागत करता है पर उसके हिर्दे में कोई कामना नहीं होती सेवक पुत्र इस्त्री नाती और सगोत्र द्वारा हसी उदे हो जाने पर दिकारने पर भी योगी के चित में थोड़ा सा भी विकार उत्पन्न नहीं होता लौकिक दृष्टी से प्रसन्न दिखने पर वह प्रसन्न नहीं होता और दुखी दिखने पर वह दुखी नहीं होता उसकी उस अश्चर्य में दशा को उसके समान लोग ही जान सकते हैं कर्तव्य पुद्धी का नाम ही संसार है विद्वान लोग उस कर्तव्यता को नहीं देखते क्योंकि उनकी बुद्धी शुन्यकार, निराकार, निर्विकार और निरामे होती है अज्यानी पुरुष कुछ ना करते हुए भी शोभवश सदा, व्यग्र ही रहता है योगी पुरुष बहुत से कार्य करता हुआ भी शान्त रहता है शान्त बुद्धी वाला पुरुष सुक से बैठता है, सुक से सोता है, सुक से आता जाता है, सुक से बोलता है और सुक से ही खाता है जो पड़े सरोवर के समान शान्त है और लोकिक आचरण करते हुए जिसको अन्य लोगों के समान दुख नहीं होता वह दुख रहित ज्यानी शोबित होता है मूड में निवृत्ती से भी प्रवर्ती उत्पन हो जाती है और धीर पुरुष की प्रवर्ती भी निवृत्ती के समान फल दाई नहीं है अज्यानी पुरुष प्रायाह ग्रह आदी पधार्तों से व्यराग्य करता दिखाई देता है पर जिसका देहे अभीमान नश्ट हो चुका है उसके लिए कहां राग और कहां विराग अज्यानी की द्रिष्टी सदा भाव या अभाव में लगी रहती है पर धीर पुरुष तो द्रिष्य को देखते रहने पर भी आत्म सरूप को देखनी के कारण कुछ नहीं देखता जो दीर पुरुष सभी कार्यों में एक बालक के समान निश्काम भाव से व्यवहार करता है वह शुद्ध है और कर्म करने पर भी उससे लेप्त नहीं होता वह आत्म ज्यानी धन्य है जो सभी स्थितियों में समान रहता है देखते सुनते छूते सूंगते और खाते पीते भी उसका मन कामना रहित होता है देर पुरुष सदा अकाश के समान निर्विकल्प रहता है उसकी दृष्टी में संसार कहां और उसकी प्रतेती कहां उसके लिए साध्य क्या और साधन क्या जिस सन्यासी को अपने अखंड स्वरूप में सधा स्वभाविक रूप से समाधी रहती है जो पून स्वानंद स् है वही विज्यई है बहुत कहने से क्या लाब महत्मा पुरुष भोग और मोक्ष दोनों की इच्छा नहीं करता और सदा सर्वत्र राग रहित होता है मैं तत्व से लेकर संपून द्वैत रूप द्रिश्य जगत नामात्र का ही विस्तार है शुत बोद स्वरूप दीर ने जब उसका भी परित्याक कर दिया फिर उसका क्या करतव्य शेश है यह संपून द्रिश्य जगत रम मात्र है यह कुछ नहीं है ऐसे निश्चे से युक्त पुरुष द्रिश्य की स्फूर्ती से भी रहित हो जाता है और स्वभाव से ही शांत हो जाता है जो शुद स्फूर रूप है जिसे दिश्य सत्तावान नहीं मालूम पड़ता उसके लिए विदी क्या, वेराग्य क्या, त्याग क्या और शांती भी क्या जो अनन्त रूप से स्वयम स्फुरित हो रहा है और प्रकर्ती की प्रथक सत्ता को नहीं देखता उसके लिए बंधन कहां, मोक्ष कहां, हर्ष कहां और विशात कहां बुद्धी के अंत तक ही संसार है और यह केवल माया का विवर्थ है इस तद्व को जानने वाला बुद्धिमान ममता आहंकार और कामना से रहित होकर शोबित होता है जो मुनी संताप से रहित अपने अविनाशी स्वरूप को जानता है उसके लिए विद्ध्या कहां और विश्व कहां, अत्वा दे कहां और मैं मेरा कहां जड़ पुद्धि वाला यदी निरोध आदी कर्मों को छोड़ देता है तो अकले शन बड़े-बड़े मनोरत बनाने और प्रलाप करने लगता है अज्ञानी तत्व का श्रवन करके भी अपने मूरता का त्याग नहीं करता वह बाहे रूप से तो निसंकल्प हो जाता है पर उसके अंतर मन में विश्यों की इच्छा बनी रहती है ज्ञान से जिसका कर्म बंधन नष्ट हो गया है वह लौकिक रूप से कर्म करता भी रहे तो भी उसके करने या कहने का अफसर नहीं रहता क्योंकि वह अकरता और अवगता है जो धीर सदा निर्विकार और भहे रहित है उसके लिए अंदकार कहां प्रकाश कहां और त्या कहां उसके लिए किसी का अस्तित्व नहीं रहता योगी को धैरय कहां, विवेक कहां और निर्भायता भी कहां उसका स्वभाव अर निर्वचनिय है और वै वस्तुते स्वभाव रहित है योगी के लिए ना स्वर्ग है ना नरक और ना जीवन मुक्ती ही इस संबंद में अधिक कहने से क्या लाब है योग की दिष्टी से कुछ भी नहीं है दीर का चित ऐसे शीतल रहता है जैसे वै अमरित से परिपून हो वै ना नाप की आशा करता है और ना हानी का शोक दीर पुरुष्ट ना संत की स्तुती करता है और ना दुष्ट की निंदा वै सुक दुख में समान स्वयम में त्रिप्त रहता है वै अपने लिए कोई भी करतव्य नहीं देखता दीर पुरुष्ट ना संसार से द्वेश करता है ना आत्मदर्शन की इच्छा वै हर्ष और शोक से रहित है लौकिक दिष्टी से वै ना तुम्रित है और ना जीवित जो दीर पुरुष्ट पुत्र इस्त्री आदी के प्रती असक्ती से रहित होता है विशे की उपलब्धी में उसकी प्रवर्ती नहीं होती अपने शरीर के लिए भी निश्चिंत रहता है सभी आशाओं से रहित होता है वै सुशोबित होता है जहां सुर्यास्त हुआ वहां सो लिया जहां इच्छा हुई वहां रह लिया जो सामने आया उसी की अनुसार व्यवहार कर लिया इस प्रकार धीर सर्वत्र संतुष्ट रहता है जो अपने आत्म स्वरूप में विश्राम करते हुए सभी प्रपंचों का नाश कर चुका है उस महात्मा का शरी रहे अत्पानश्ट हो जाए ऐसी चिंता भी नहीं होती ज्यानी पुरुष संग्रहा रहित स्वचंत निर्द्वंद और संशे रहित होता है वे किसी भाव में आसक्त नहीं होता पहतों के वल आनंद से विहार करता है दीर पुरुष की हिर्दय ग्रंथी बिलकुल खुल जाती है रज और तमनश्ट हो जाते हैं वे मिट्टी के ढेले, पत्थर और सोने को समान द्रिष्टी से देखता है ममता रहित वे सुशोबित होता है जो इस द्रिष्य प्रपंच पर ध्यान नहीं देता आत्मत्रिप्थ है जिसके हिर्दय में जरा भी कामना नहीं होती ऐसे मुक्तात्मा के तुलना किसके साथ की जा सकती है कामना रहित धीर के अत्रिक्त ऐसा और कौन है जो जानते हुए भी ना जाने, देखते हुए भी ना देखे और बोलते हुए भी ना बोले राजा हो या रंग जो कामना रहित है वे ही सुशोबित होता है जिसकी द्रिश्य वस्तूों में शुब और अशुब बुद्धी समाप्त हो गई है वह निशकाम है योगी, निशकपट, सरल और चरितरवान होता है उसके लिए स्वचंतता क्या, संकोज क्या और तत्व विजार भी क्या जो अपने स्वरूप में विश्राम करके त्रिप्त है, आशा रहित है, दुख रहित है वह अपने अंत्य करण में जिस आनंद का अनुभव करता है वह कैसे किसी को बताया जा सकता है देर पुरुष पत-पत पर त्रिप्त रहता है वह सोकर भी नहीं सोता वैस्वप्न देखकर भी नहीं देखता और जागरित रहने पर भी नहीं जानता जगता दीर पुरुष चिन्तावान होने पर भी चिन्ता रहित होता है इंद्रिय युक्त होने पर भी इंद्रिय रहित होता है बुद्धी युक्त होने पर भी बुद्धी रहित होता है और अहंकार सहित होने पर भी अहंकार रहित होता है देर पुरुष ना सुखी होता है ना दुखी और ना विरक्त होता है और ना अनुरक्त वह ना मुमुक्षु है ना ही मुक्त वह कुछ नहीं है कुछ नहीं है दीर पुरुष विक्षेप में विक्षिप्त नहीं होता समाधी में समाधिस्त नहीं होता उसकी लौकिक जड़ता में वह जड़ नहीं है और पंडित्य में वह पंडित नहीं है दीर पुरुष सभी स्थितियों में अपने स्वरूप में स्थित रहता है कर्तव्य रहित होने से शांत होता है सदा समान रहता है तृष्णा रहित होने के कारण वह क्या किया और क्या नहीं इन बातों का स्मरण नहीं करता वद्धना करने से वह प्रसन्न नहीं होता निंदा करने से वह क्रोधित नहीं होता मृत्यु से उद्वेक नहीं करता और जीवन का अभिनंदन नहीं करता शांत बुद्धी वाला धीर ना तो जन समूं की और दोडता है और ना बन की और वह जहां जिस स्थिती में होता है वहां ही सम्चित्त से आसीन रहता है उनिस्वे अध्याय में राजा जनक अश्टावकर जी से कहते हैं तत्व विज्ञान की चिम्टी द्वारा विज्ञान विभिन प्रकार के सुझावों रूपी काटों को मेरे द्वारा हिर्दे के आंतरिक भागों से निकाला गया अपनी महीमा में सित्थ मेरे लिए क्या धर्म है और क्या काम है क्या अर्थ है और क्या विवेक है क्या द्वैद है और क्या अद्वैद है अपनी महीमा में सित्थ मेरे लिए क्या अतीद है और क्या भविश्य है और क्या वर्दमान ही है क्या देश है और क्या काल है अपनी महिमा में सित मेरे लिए क्या आत्मा है और क्या अनात्मा तथा क्या शुब और क्या अशुब क्या विचार युक्त होना है और क्या निर्विचार होना है अपनी महिमा में सित मेरे लिए क्या स्वप्न है और क्या सुशुक्ती तथा क्या जागरण है और क्या तुरिया वस्ता है अत्वा क्या भय ही है अपनी महिमा में स्थित मेरे लिए क्या दूर है और क्या पास है तथा क्या बाये है और क्या आंतरिक है क्या स्थूल है और क्या सुक्ष्म है अपनी महिमा में स्थित मेरे लिए क्या मृत्यू है और क्या जीवन है तथा क्या लौकिक है और क्या पारलोकिक है क्या लाय है और क्या समाधी है अपनी आत्मा में नित्य स्थित मेरे लिए जीवन के तीन उदेश्ये निरठक हैं, योग पर चर्चा अनवश्यक है और विज्ञान का वर्णन अनवश्यक है बीश्वे अध्याय में राजा जनक अश्टावक्र जी से कहते हैं, मेरे निश्कलंग स्वरूप में पांच महाबूत कहां है, या शरीर कहां है, और इंत्रिया या मन कहां है, शुन्ने कहां है और निराशा कहां है सदा सभी प्रकार के द्वंदो से रहित मेरे लिए, क्या शास्त्र है और क्या आत्मग्यान, अत्वा क्या विशे रहित मन ही है, क्या प्रसन्नता है, या क्या संतोश है, क्या विद्या है, या क्या अविद्या, क्या मैं है, और क्या वेह है, और क्या मेरा है, क्या बंदन है और क्या मोक्ष है या स्वरूप का क्या लक्षन है क्या प्रारब्द कर्म है और क्या जीवन मुक्ती है सरवदा विशेशता से रहित मुझ में क्या शरीर हीन कैवल्ले है सदा सुभाव से रहित मुझ में कौन करता है और कौन भोगता क्या निश्क्रियता है और क्या क्रियाशीलता, क्या प्रयत्न है और क्या अप्रत्यक्ष अपने आद्वे दूसरे से रहित स्वरूप में स्थित मेरे लिए क्या संसार है और क्या मुक्ती की इच्छा कौन योगी है और कौन ग्यानी, कौन बंदन में है और कौन मुक्त सित मेरे लिए क्या स्रिष्टी है और क्या प्रले, क्या साध्य है और क्या साधन, कोई साधक है और क्या सिद्धी है, विशुद मुझ में कौन ग्याता है और क्या प्रमान है, क्या गे है और क्या ग्यान, क्या स्वल्प है और क्या सर्व सदा निश्क्रिय मुझ में क्या अन्मनख सखता है और क्या इकागरता क्या विवेख है और क्या विवेख हींता क्या हर्श है और क्या विशाद सदा विचार रहित मेरे लिए क्या संसार है और क्या परमार्थ क्या सुख है और क्या दुख सदा विशुद मेरे लिए क्या माया है और क्या संसार, क्या प्रीती है और क्या वीरती, क्या जीव है और क्या भ्रम अचल विभाग रहित और सदा स्वयम में स्थित मेरे लिए क्या प्रवर्ती है और क्या निवित्ती, क्या मुक्ती है और क्या बंधन विशेशन रहेत कल्यान रूप मेरे लिए क्या उपदेश है और क्या शास्त्र कौन शिष्य है और कौन गुरू क्या प्राप्त करने योग्य है क्या है और क्या नहीं क्या अद्वैद है और क्या अद्वैद अब बहुत क्या कहा जाए मुझ में कुछ भी भाव नहीं उतता है हरी ओम तचसत